दोस्तों welcome back to my channel. आज के हमारे इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सीखेंगे फोटोग्राफी की पांच ऐसे टिप्स जो आपको फोटोग्राफी के साथ में यूज़ करना ही करना है, ताकि आपकी फोटोग्राफी बहुत ज़्यादा अच्छी बन सके। और आप फोटोशूट पर निकलने से पहले इन टिप्स को अगर फॉलो करते हैं तो आपकी फोटोग्राफी निश्चित ही बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो सबसे पहले टिप्स तो मैं आपको पहला क्लिक के साथ साथ में दूंगा टिप्स, और उससे पहले हम वीडियो चालू करने से पहले हमारे मित्र से आपको मिलवा देते हैं जो भोपाल से आए हुए हैं और बहुत समय बाद इनसे हमारी मुलाकात हुई है। तो हमारे दोस्त हैं ये।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ लक्ष्य।
लक्ष्य भाई के साथ में हम फ़ोटोशूट करेंगे और देखेंगे कि इनके फ़ोटो कितने अट्रैक्टिव और डिफरेंट आते हैं, क्योंकि मुझे इनका फ़ोटोशूट बहुत ज़्यादा अच्छा करना है। फ़ोटोशूट हम आज किसी भी कैमरे से करें तो आपके साथ में क्या क्या एसेसरीज होना चाहिए और आप किन किन चीज़ों का ध्यान रखकर फ़ोटोशूट करते हैं तो आपकी फ़ोटोग्राफी ज़्यादा अच्छी आती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त विजय बाड़ोलिया, आप देख रहे हैं Ajay mds Photography channel. दोस्तों सबसे पहली टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा, अगर आप डे लाइट में भी शूट करते हैं तो आप आपकी फ्लैश लाइटिंग जो है उनको यूज़ ज़रूर करें। फ्लैश लाइटिंग जैसे कि मैंने दो फ्लैश यूज़ की है अभी, कि दो फ्लैश को मैंने मेरे कैमरे में ट्रिगर लगा के कंट्रोल की है। इन फ्लैश को अगर मेरे को जैसे भी कंडीशन लगती है, जैसे कि हमें बैकग्राउंड अच्छा मिल जाता है और वहाँ हमारी प्रॉपर लाइट नहीं है, तो हम इस फ्लैश की सहायता से उस लाइट को प्रॉपर बनाकर उस लोकेशन का अच्छे से फ़ायदा उठा लेंगे। कई बार ऐसा होता है कि आप डे लाइट में काम करते हैं तो सोचते हैं कि यहाँ पे ज़्यादा हार्ड लाइट आ रही है तो हमारा फोटो ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। आप छावा ढूंढते हैं, आप शेडेड एरिया ढूंढते हैं कि वहाँ पर हमारा फोटो अच्छा बन जाएगा, लेकिन आप फ्लैश लाइट की सहायता से आपकी इस सिचुएशन से फ़ायदा उठाकर आपका फ़ोटो अच्छा बना सकते हैं। तो अभी हमें शेडेड एरिया है फिर भी हम फ्लैश को यूज़ करेंगे। इस फ्लैश को हम बैक में लगाएंगे। बैक में लगाने से हमें इसका रिस्पॉन्स कितना अच्छा मिलता है और इसके कितने अच्छे एडवांटेज मिलते हैं हमें। और एक फ्लैश हमने रखी है हमारे फ्रंट पे लगाने के लिए। अगर फ्रंट पे हमें कुछ लाइटिंग कम लगती है तो हम फ्रंट में भी फ्लैश को यूज़ करेंगे और देखेंगे हमारी इससे कितनी अच्छी फोटोग्राफी होती है। तो चलिए पहला शूट चालू करते हैं हम फ्लैश के साथ में। एक फ्लैश हमने फ्रंट पे लगाई है और एक फ्लैश हमने इनके बैक पर दी है। उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं कैमरा जो है वो मैं आपके साथ में शेयर कर लेता हूँ कि हम निकॉन कंपनी का seven five double zero camera use कर रहे हैं और इसमें लगाया हमने वन पॉइंट एट का लेंस, फिफ्टी एम एम वाला लेंस लगाया हमने इसमें। और इसका वन पॉइंट एट फिफ्टी एम हम यूज़ तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिलहाल हम फ्लैश यूज़ कर रहे हैं। तो फ्लैश में मुझे मिलता है दो सौ का शटर स्पीड। दो सौ का शटर स्पीड से मैं ज़्यादा आगे नहीं जा सकता हूँ, नहीं तो हमारी फ्लैश काम में नहीं आएगी। तो इसलिए हमने शटर स्पीड को तो किया है दो सौ पर लॉक, और उसके बाद हमने हमारा अपर्चर जो है वो कर दिया हमने एफ एट पर। अब इसके बाद हम शूट करके देखते हैं कि हमें फ्लैश के साथ में फोटोग्राफी की। रेडी लक्ष्य भाई? काफ़ी अच्छा पिक्चर आया जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। एक शूट और हम कर लेते हैं इसी में। यस, थोड़ा चेंज।
बहुत अट्रैक्टिव और डिफरेंट पिक्चर बनी है और बहुत अच्छी ज़्यादा पिक्चर बनी। एक शूट और हम थोड़ा अच्छा सा कर लेते हैं। इसी पोज को मैं तीनों फोटो आपके साथ में लाइव भी शेयर करूंगा और इसमें जो ज़्यादा अच्छा फोटो आएगा वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। यस, बहुत अच्छी परफेक्ट पिक्चर बनी है और फ्लश का फ़ायदा आप देख सकते हैं कि हम सनलाइट में भी कितना अच्छे से फ़ायदा उठा सकते हैं फ्लश का। दोस्तों अब सेकंड पोज हम लेते हैं। सेकंड पोज में हम देखेंगे कि हमें क्या टिप्स यूज़ करना चाहिए। अभी फ़िलहाल हमने बैक फ्लश हटा दी और फ्रंट फ्लश रखी है हमने, लेकिन अब इस, इसमें हमें यूज़ करना है हमारा 1.8 का अपर्चर। जैसा कि हमारा लेंस है उस 50 mm, तो उसका हमें पूरा फ़ायदा उठाना है। तो अगर आप फोटोशूट करते हैं तो आपको लेंसेज की वेराइटी, लेंसेज के वेरिएशन आपको अलग अलग रखना होंगे, तभी आप अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं। जैसा कि हमने अभी फोटोग्राफी की थी तब हमने लेंस चेंज नहीं किया था, बट हमने 8 के अपर्चर पर काम किया था, तो यह काम हम हमारे किट लेंस के साथ में भी कर सकते हैं। अगर आप 1.8 रख कर आप फोटोग्राफी करते हैं तो अब आपको, आपको उसका कितना फ़ायदा मिलेगा। फ्लश हम फ्रंट लगाई है, लेकिन ये यूज़ में नहीं आना है क्योंकि हम अभी हमारा शटर स्पीड बढ़ाने वाला है, क्योंकि हमारा अपर्चर अगर कम होगा तो हमारा शटर स्पीड 100% है कि वो इंक्रीज़ होगा ही होगा। तो अभी हम शटर स्पीड को कर लेते हैं ज़्यादा और हमारे अपर्चर को हम कर लेते हैं कम। अपर्चर मैंने 1.8 कर लिया है। 1.8 के अपर्चर पर आप जब भी फोटो शूट करें तो आपका हाथ बहुत ज़्यादा स्टिल चाहिए, तभी आपकी फ़ोटो शार्प और अच्छी ब्लरी आ पाएगी, नहीं तो आपकी फ़ोटो शेक भी जा सकती है और आपकी फ़ोटो ब्लर में ब्लर में आ सकती है। तो आप इसका विशेष ध्यान रखें। इसके बाद हम आईएसओ जो होता है हमारा आईएसओ हमने रखा है 100 का। पिछले पिक्चर में भी हमने 100 का आईएसओ रखा था और पिक्चर क्लिक की थी। अभी हम देखते हैं कि हमारा शटर स्पीड कितना लेता है हमारा कैमरा। उसके बाद हम क्लिक पर फोटो करते हैं और फिर मैं आपके साथ में सेटिंग शेयर करता हूँ। यस, थोड़ा सा इधर आओ, थोड़ा सा आगे। यस हाँ दोस्तों, जैसा कि हमारा फोटो अभी सही नहीं आ पा रहा था तो अब तो अब हम लेते हैं थोड़ा सा हमारा डायरेक्शन चेंज करके, लेकिन हम सेम लोकेशन पर फोटो बनाएंगे। हम फोटो क्लिक करके देखते हैं कि हमें क्या वैरायटी मिलती है। यस, बहुत अच्छी पिक्चर आई है, लेकिन इसमें हमें थोड़ी सी और इंक्रीज़ करना पड़ेगी हमारी शटर स्पीड को। तो शटर स्पीड को हम कर लेते हैं 800 का। यस, अब हमारी पिक्चर बहुत ज़्यादा परफेक्ट आई है और बहुत अच्छी आई है। इसमें हमारा हमने जो शटर स्पीड किया था एट एट हंड्रेड का, इसमें हमारी फ्लश काम में नहीं आई है, क्योंकि हमारी शटर स्पीड जो काम करती है वो 200 या 250 के शटर स्पीड पर भी काम करेगी हमारी फ्लश, क्योंकि हमारी फ्लश जो है मैनुअल है और नॉर्मल फ्लश है, इसलिए हमने फ्लश का उपयोग इसमें नहीं किया। हमने इसमें उपयोग किया हमारे लेंस का 1.8 का। अब इसके बाद तीसरी टिप्स की ओर चलते हैं और देखते हैं हम तीसरी टिप्स में हमको क्या मिलता है जिससे हमें हमारी portrait photography में फ़ोटोशूट करने जब जाते हैं तो उसका फ़ायदा मिलता है।
दोस्तों जैसा कि तीसरी टिप्स आप देख सकते हैं कि हमने हमारे सब्जेक्ट के जो है कपड़े चेंज कर दिए हैं और कपड़े चेंज करने के साथ साथ आप यह टिप्स आपके इसमें रूल में रखिए कि आप जब भी आउटडोर लोकेशन पर जाए तो आप एक दो वेरिएशन में आपके ड्रेसेस रखें ताकि आप सब फोटो एक जैसा ना लें, क्योंकि अगर हम दस फोटो भी क्लिक कर लेते हैं तो हमें फ़ोटो उसमें से एक ही अच्छा लगेगा। क्यों? क्योंकि हमने dress same to same use किया था। अगर आप ड्रेस का वेरिएशन चेंज करते हैं तो आपको फ़ोटो इस इस ड्रेस में से एक फ़ोटो अच्छा लगेगा, आप इस ड्रेस में से फ़ोटो अच्छा लगेगा। तो इस टिप्स को आप यूज़ कीजिए तो आपके फ़ोटोग्राफी का इंक्रीज़ होगी और फोटोग्राफी में आपके जो हैं पोजेज जो अच्छे अच्छे बन रहे हैं वो अलग निकलते जाएंगे। तो हम अब ड्रेस में शूट करते हैं रेड कलर की ड्रेस, और रेड कलर की ड्रेस के साथ साथ में आपको मैं एक बो, बोनस टिप्स भी देना चाहता हूँ कि आप अगर शूट करते हैं जब भी, तो अगर ये रेड टी शर्ट की जगह अगर वाइट टी शर्ट पहनते तो मैं ये बैकग्राउंड सेलेक्ट नहीं करता, क्योंकि यहाँ पर हमें बैकग्राउंड का और हमारे सब्जेक्ट के कपड़ों का ज़्यादा ध्यान देना है कि हमें अलग अलग कलर का मिले, क्योंकि सेम अगर कलर मिलता है तो हमारा photo black and white type का लगेगा। अगर हम कलरफुल पिक्चर क्लिक करना चाहते हैं तो हमें कुछ इस तरह से बैकग्राउंड का और हमारे सब्जेक्ट के कपड़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि रेड कलर का हमारा टी शर्ट पहना है हमारे सब्जेक्ट ने और हमने वाइट कलर का बैकग्राउंड चूज़ किया, तो इस पर हमारी पिक्चर बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल आने वाली है। तो आप एक शूट करते हैं और देखते हैं कि हमारी पिक्चर कितनी ज़्यादा अच्छी आती है। बहुत अच्छी ब्यूटीफुल पिक्चर आई है, बहुत ज़्यादा अच्छी अट्रैक्टिव लग रही है और इसका व्हाइट कलर का बैकग्राउंड हमारे रेड टी शर्ट के साथ में बहुत अच्छा लग रहा है। तो चलते हैं अब चौथी टिप्स की तरफ और सीखते हैं कुछ नया। दोस्तों जैसा कि हमारे सब्जेक्ट ने पोज बनाया इस तरह का यो यो वाला, अक्सर पोज पोज ऐसे बनते हैं, यो वाले, ये वाले, ये वाले। तो इस तरह के पोज आप सेल्फी में लीजिए, आपके मोबाइल में लीजिए, लेकिन अगर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर हैं तो इस तरह के पोज यूज़ ना करें, क्योंकि इस तरह के पोज अगर आप यूज़ करते हैं तो आप कितना भी अच्छा फोटो क्लिक कर लेंगे डीएसएलआर से, उसको देखने वाला व्यक्ति यही समझेगा कि मोबाइल से लिया गया है। तो इस तरह के पोज आप आपके सब्जेक्ट को कभी ना बताएँ और इस तरह के पोज आप कभी यूज़ ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। यह फोटो नॉर्मली आप सेल्फी में भी ले सकते हैं और मोबाइल से भी फोटो क्लिक कर सकते हैं। तो इस पोज को हम चेंज करेंगे और नया लेंगे। इस पोज का भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम पांचवी टिप्स की तरफ चलेंगे। बहुत वो जो पांचवी टिप्स है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको भी आप देखिएगा और अच्छे से समझिएगा और आपके फोटोशूट में उसको अप्लाई कीजिएगा। लक्ष्य भाई ऐसे घूमो, यस ऐसे टिको, यस ऐसे टिका लो हाथ को। इस पोज में हम थोड़ा सा हमारी फ्लश को भी यूज़ कर रहे हैं और इसमें हम फ्लश में रेड जेल लगाया। जेल की फोटोग्राफी के बारे में आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आप जेल भी यूज़ कीजिएगा तो आपके फोटोग्राफी बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो हमने बैक में लगा दिया है फ्लश को और रेड कलर का जेल है हमारे इसके साथ में। और अब हम फोटोशूट करेंगे और देखेंगे कि लक्ष्य भाई का फोटो कितना अच्छा आता है, इससे ज़्यादा अच्छा आता है या नहीं आता है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो चलिए शूट को हम चेक करते हैं और एक शूट करके देख ही लेते हैं। यस, थोड़ा फेस इधर टर्न, यस।
बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और डिफरेंट पिक्चर आई है। हमारे फ्लैश का जो है पावर वो भी ज़्यादा अच्छा आया। इसकी सेटिंग मैं आपके साथ में फ़ोटो के साथ साथ में शेयर करता जाऊंगा, जो आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि भैया इस सेटिंग पर हमारा फ़ोटो और हमारी फ्लैश काम में आई थी। तो चलिए पाँचवीं टिप्स की ओर। दोस्तों पांचवी टिप्स को हम यूज़ करते हैं और देखते हैं कि हम पांचवी टिप्स हमारे इस रूल में कितनी काम में आती है, क्योंकि पांचवी टिप्स में हम यूज़ करने वाले हैं हमारे कैमरे का जो हमारा शटर होता है उसको हम करेंगे कंटिन्यू शॉट पर, तो जिससे हमारी पिक्चर जो है तो रनिंग में निकलेगी और ज़्यादा अट्रैक्टिव आएगी। मतलब कि जो हम पिक्चर लेते हैं वो हमें बिल्कुल एग्जैक्ट जैसी चाहिए वैसी मिल पाएगी। तो इसके लिए आपको आपके कैमरे को करना पड़ेगा कंटिन्यू शॉट पर। तो कंटिन्यू शॉट पर करने के बाद ही आप पिक्चर अच्छी निकाल सकते हैं और मूवमेंट को अच्छे से कैप्चर कर सकते हैं। तो एक शूट हम कंटिन्यू शूट पर भी हमें करना चाहिए जिससे आपको फ़ायदा मिल पाएगा। अगर ये हमारा सब्जेक्ट रनिंग में आता है और हम सिंगल सिंगल शूट करते हैं तो हमारा वो मोमेंट हम नहीं पकड़ पाएंगे जो हमें चाहिए एक्चुअल में। तो अभी हम कंटिन्यू शूट पर अगर शूट करते हैं तो हमारा वो मोमेंट हमें हंड्रेड परसेंट एक ही बार में मिल पाएगा और अच्छे से मिल पाएगा। तो आप कंटिन्यू शूट को भी यूज़ कीजिएगा आपके इसमें, तो ज़्यादा काम में आपको आपको अच्छी फोटोग्राफी आएगी। यस लक्ष्य भाई रेडी, आ जाइए। तो दोस्तों हमने क्लिक कर लिया और हमारे लक्ष्य भाई को एक ही बार में हमने बुलाया और एक ही बार में हम बिना देखे बता सकते हैं कि हमारी पिक्चर हंड्रेड परसेंट अच्छी बनी होगी और रनिंग में जैसा हमारा मोमेंट बनता है बिल्कुल वैसा वैसा हमारा फोटो आया होगा। तो इस टिप्स को आप यूज़ करके आपके फोटोग्राफी को ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। तो ये पांच रूल्स आप अगर आपकी पिक्चर में आपके फ़ोटोशूट में अप्लाई करेंगे तो आपकी फ़ोटोग्राफी जो है वो अच्छी डिफरेंट बनेगी और अट्रैक्टिव बनेगी। इस तरह से आप अगर आपको माइंड में इन पांच टिप्स को यूज़ करेंगे तो आपकी फ़ोटोग्राफी निश्चित ही बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। इसमें आपका कैमरा कोई मायने नहीं रख रहा है। फिलहाल हमने वैसे भी हमने मिड रेंज का कैमरा यूज़ किया था जो निकॉन कंपनी का सेवन फाइव डबल जीरो, इसमें हमने फिफ्टी एम एम लगाया था ताकि हमारी पिक्चर ब्लरी आए। तो इन चीज़ों के लिए मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ कि आप किट लेंस के साथ में ब्लर कैसे बना सकते हैं फ़ोटो को, और भी बहुत सारी वीडियो हैं जो हमारे चैनल पर हैं, आप उनको भी देखिए और सीख सकते हैं आपके portrait photography कितनी अच्छी कर सकते हैं। लेकिन ये पाँच रूल्स जो हैं आप आपके फ़ोटो शूट में अगर यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी फोटोग्राफी आएगी। ये पांचों फोटो मैं आप लक्ष्य भाई को शेयर करता हूँ और इनको कितने अच्छे लगते हैं देखते हैं हम। तो दोस्तों अगर आपको हमारी टिप्स अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने नई नई फोटोग्राफी टिप्स के साथ में। फिर मिलते हैं हम नई अच्छी सी टिप्स के साथ में, तब तक के लिए गुड डे।